Hello everyone, Nidhi kitchen and home में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही यम्मी टेस्टी snacks की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मिक्सी का जार ले लिया है, छोटा वाला। यहाँ पर हम सबसे पहले क्या कर रहे हैं, चार ब्रेड के ब्रेड क्रम्स बनाएंगे, क्योंकि हमें इस रेसिपी में इसका इस्तेमाल करना है। तो अगर आपके पास बचे हुए ब्रेड के कॉर्नर वगैरह भी हो ना, तो आप यहाँ पर उसी को ग्राइंड कर सकते हैं, क्योंकि हमें बेसिक सा ब्रेड क्रम्ब चाहिए है। तो इसे अच्छी तरह से हम क्रम कर लेते हैं मिक्सी में चला के पल्स में। तो ये देखिए हमारा ब्रेड क्रम हो गया है रेडी। अब इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं छोले, तो मैंने इन्हें बॉईल कर लिया है अच्छी तरह से भिगोकर। तो तीन से चार सीटी आने तक हमने अच्छी तरह से बॉईल कर लिया है। तो ये देखिए इस तरह से मैश से हो रहा है, बहुत ज़्यादा मैसी नहीं होना है इनको, हल्का सा थोड़ा सा टाइट टाइप के रहें। अब इन्हें हमें क्या करना है कि सेम मिक्सी जार में डालकर इन्हें अच्छी तरह से पल्स में ग्राइंड करना है। पेस्ट नहीं बनाना है हमको, कोर्सली इनको हमें ग्राइंड करना है। तो इन्हें भी ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से ये ग्राइंड हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा इनकी चटनी जैसे नहीं बनी है, हल्के से दरदरे टाइप के हैं, इसी तरह से हमको रखना है। अब इन्हें हम क्या करते हैं, एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यकीन मानिए ये nasta इतना लाजवाब बनने वाला है कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक उबला हुआ आलू। तो आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से देख सकते हैं कि आपको कितना बॉयल आलू या फिर छोले आप बना रहे हैं, उस हिसाब से आप मेज़रमेंट कर लें। तो आलू बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालने हैं। अब यहाँ पर हमने जो ब्रेड क्रम्ब बनाया था वो हम सारा ही इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, तो जितना आपको पसंद हो आप अपने हिसाब से डाल दें। अब यहाँ पर थोड़ा सा हमने हल्दी पाउडर लिया वन फोर टी स्पून। यहाँ पर मैंने लिया है ये भुना हुआ जीरा पाउडर, इससे इसका बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा, तो इसमें मैंने डाला वन टीस्पून। यहाँ पर हम डाल देंगे गरम मसाला, तो एक टेबल स्पून डाल दिया है। कुटी हुई लाल मिर्च यानी कि चिली फ्लेक्स भी हमने डाल दी है। कटा हुआ हरा धनिया भी हम इसमें डाल देंगे। कटा हुआ हम यहाँ पर मिर्च भी डाल देते, दो से तीन चॉप किया हुआ, और दो टेबल स्पून हमने डाल दिया है यहाँ पर चावल का आटा। आप कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं और मैदे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यदि ये तीनों ही ना हो तो आप दो चम्मच गेहूं के आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने मनचाहे कोई भी मसालों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये देखिए बिना पानी डाले हमें इसका एक सख्त सा डो तैयार करना है। पानी आप इसमें इस्तेमाल ना करें, अगर बाइंड नहीं हो रहा है तो आप बॉईल किया हुआ आलू ही डाल सकते हैं फिर से। अब ये देखिए यहाँ पर हमने ऑयल हाथ में लगा लिया है, अच्छी तरह से ग्रीसिंग कर ली है। इनके हमें ओवल शेप के कटलेट्स तैयार करने हैं। शेप आप यहाँ पर अपने हिसाब से दे सकते हैं, जितने मोटे पतले छोटे स्क्वायर गोल या जो भी चाहे वो आप बना सकते हैं। बेसिकली हमें snacks बनाना है ना, तो आप यहाँ पर चाहे तो सीख डालकर इनके सीख कबाब भी बना सकते हैं।
तो बहुत ही इंस्टेंट से बेसिक से सामान से ये देखिए हमने इन्हें बना लिया है। यहाँ पर हमने एक ग्रिल पैन लिया है, इसे हमने रख दिया है गर्म होने के लिए। सारे कटलेट्स हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही कम तेल में ये बनकर तैयार हो जाने वाले हैं। ये देखिए, अगर आप इन्हें ड्राई ही इस तरह से ग्रिल करना चाहते हैं तो वो भी ये हो जाएंगे। इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी कि ये टूटेंगे या फिर बिखरेंगे। इस तरह से देखिए हमने ऑयल भी डाल दिया इसमें एक टेबल स्पून के लगभग। तो आप यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस तरह से मैंने थोड़ा सा हाथ से प्रेस कर दिया जिससे कि अच्छी तरह से इसमें ग्रिल जो स्क्रैच आते हैं वो आ जाए। एक तरफ से ये काफ़ी अच्छी तरह से गोल्डन हो चुके हैं। ये देखिए इनमें अच्छी तरह से स्पॉट भी आ गए हैं ग्रिलिंग के। अगर आप इन्हें और भी ज़्यादा गोल्डन करना चाहते हैं तो आप वैसे भी कर सकते हैं। इन्हें दोनों ही तरफ से हल्का हल्का ऑयल लगाकर अच्छी तरह से हमें क्रिस्प कर लेना है। दो से तीन मिनट ही लगते हैं इन्हें कुक होने में। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से इसमें ग्रिलिंग आ चुकी है। इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं। इसी तरह से आपका जब भी कुछ snacks या चटपटा खाने का मन करता है ना, तो आप इस तरह से बना सकते हैं। सारा वेरिएशन आपके ऊपर है। आप स्पाइसेस अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आलू ज़्यादा कर सकते हैं, चने कम कर सकते हैं, या चने ज़्यादा कर लें आलू कम, ये टोटली आपके ऊपर है। तो ये देखिए हमारे बहुत ही टेस्टी यम्मी वेज कटलेट्स बनकर तैयार हो गए हैं, वो भी छोले और आलू के साथ। तो इन्हें आप अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरे रेसिपीज़ कैसी लगती हैं कमेंट करके बताइएगा। चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबा लें जिससे सारी नोटिफिकेशन मिले। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.